हेलो एब्रिवान, वेलकम बेक टु ट्राइन टेस्ट कीचन, आज हुँ तमारी शाथे शेयर करीज एकदम नवी रिट्थी तूरियानु शाग बनावानी रेसिपी, तूरियानु शाग बनावता होशो, पर एक वार मारी रिट्थी जरूर ट्राइ करजो, कर्मा नाना मोटा सव आंगडा चाट्टा रही, जशे एटलू टेस्टी आज शाग बनी ने तया थासे, तो रेसिपी ने एंड सुधी जरूती जोजो, जो तमने रेसिपी पसंद आवे तो वीडियो ने लाइक करजो, शेयर करजो, अने आविज नवी नवी रेसिपी जोवा माटे चानल न आपने आपने शारापाणि ये ववशकरी, उपणी छाल कड़ी लेवानी चे, त्यार बाद आपने एने समार शो, प्र समार बापेला आपने एने चाखी लेवानाचे तूरिया घनिवार कडवाा होई छे, तो चाखी ने त्यार बाद आपने तूरियाने आरीते 89PCC मा वड़ी जशे हाववे आपणे शाक बना में शो तो तेना माटे पैन ने गेसो पर गरम करा माटे मुखी शो अने त्रोण मोटी चम ची तेल उमेरी शो तेल गरम थाई जए त्यार बाद आपणे एक नानी चम ची जीरू मेरी शो साथे आपड़े 140 स्पून हेंग उमेरी इशो, जीरू फुटी जै त्यार बाद आपड़े समारेला तूरियाने आपड़े उमेरी देशो, अने तेल माँ आपड़े अर्धी थी एक मिनिट सुधी सातली लेशो रेसिपीने तमें एंसोधी जरू थी जोजो, आज शाक तमने खुबज पसंदावसे एक मिनिट थाई जै त्यार बाद आपड़े मसाला उमेरी इशो, तो अर्धी चमची हर्दर उमेरी इशो, एक मोटी चमची दानाजीरू पावडर उमेरी इशो, औने एक चमची काश्मीरी दालमर्च उमेरी इशो साथे आपड़े अड़्डू टमाटर ने आरिते कटकरने उमेर वनों छे, औने आपड़े स्वात प्रवाणे मीट्यू पन उमेरी देशो, हावे आपड़े बद्धाज मसाला ने तूरिया साथे एकदम सादी रीते मिक्स करवाना छे, अपड़े टमेटा उमेरी आचे, तूरिया साथे एकदम सादी रीते मिक्स थाए ग्या छे, हवे आपड़े पाणी उमेरी इशो, तो अहिया हुँ अर्दो ग्लास पाणी उमेरू छो, त्यार बाद आपड़े फरी थी मिक्स करशो, औने मिक्स करी ने आपड़े कवर करी पाच मिनिट सुदी कोक थावा दे शाक आपड़े चे, त्या सुदी आपड़े बीजा गैस उपर नॉन्स्टिक पैन ने गैस उपर गरम करवा माटे मुकी, एक मोटी चमची तेलो मेरी इशो, तेल गरम थाई, त्यार बाद आपड़े तेमा अर्दी चमची जीरू, औने वन फो टी स्पून हींग उमेरी ग मीडियम बोग खाटी परणी औने मोडी परणी एवी चास देवानी चे, साथे अर्दो कब जेतलू पाणी उमेरी शो, वन फो टी स्पून हर्दर उमेरी एकदम सादी रिते मिक्स करशू, हवे आपड़े थोड़ू लाल वर्चु पड़ो मेरी शो, औने मिक्स करशू, त गाठा बिलकुल न रहे, ए माटे आपड़े आरिते मैश करता जे, औने मिक्स करता जावानुचे, तो थोड़ा टाइम बाद तमें जोई शको छो, के मिश्रण आपरू घठवा लागियूचे, औने एकदम सारस दाने दार फॉम मा आवी गयूचे, तो लगबग पार्थी 7 मिनिट जेटलो टाइम लागशे, आ फॉम मा आवा माटे, मिश्रण आपरू एकदम परफेक्ली रडी थाई गेऊचे, गयस नी फ्लेम ने बन करशो, अईया में डीस ने तेल वड़े ओलडी ग्रीस करी लिती चे, आपरू मिश्रण आपरे दीस मा कडी लेवानुचे, त आपड़े एने कट करी, एना पीसिस करी लेई शो, तो तमारे जे पन शेपना करवा होई, जे टला नाना मोटा करवा होई, एतला करी शको छो, तो ही आम्में मीडियम साइज ना आरिते स्क्वेर पीस करी लिदा चे, तो आपनी ढोकडी एकदम सरस सोफ्ट बनीने तयार थ लगबग 37 मिनिट थाइगे चे, बीजी बाजू आपड़े तूरियाना शाकने पन चेक करी लेई शो, तूरियाने आरिते कट करीने चेक करवाना चे, तो मने थोड़ा हाड लागे चे, तो आपड़े फरीथी एने कुक करवा दे शो, पर तेना पेला आपड़े अर्दी च चमची जेटली लसर्णी चट्नियों मेरीशू, आल लसर्णी चट्नी कई गीते बनावी, यह उलड़ी में शेर करी छे रेसिपी, तमने लिंक हूँ डिस्क्रिप्चन बोक्स मा पी देश, तमे ज्या ती चेक करी शकोचो, फरीथी हूँ थोड़ू पाणी आड़ करीश, अने कवर करी आपणे तूरियाना शाक ने वदू ब्या मेनिट सुधी कुक करी लेशू, ब्या मेनिट बाद खोली ने चेक करशू, तमे जोई शकोचो के तूरिया आपणा एकदम परफेक्ट चड़ी गया छे, एन नमतलब के शाक आपणू बनीने तेयार छे, हावे आप आपणे हडवा हाते आरेते मिक्स करशू, कानके डोकडी आपणे एकदम सोफ्ट चे, टूटी ना जाए इमाटे आपणे हडवा हाते मिक्स करशू, साथे आपणे एक बे डोकडी ना पीसिस ने आरेते हा थड़े मैश करी ना उमेरी शू, जेती ग्रेवी आपणी रसो ज निने तयार थोईग्यू छे थोड़ी दाणा बजी स्प्रिंकल करीशो अने गर्मा गरम शाक ने आपने सव करशू आ शाक ने तम्हें बाजरी ना रोटला साथे जुवा ना रोटला साथे खाई शको छो एक दम टेस्टी लागे छे तो तम्हें पुण घरे जरूरती यह तमारा फिडबेक मेंने कमेंट करी जरूर जणाव जो तमने मारी आ रेसीपी गमी होई तो वीडियो ने लाइक कर जो शेर कर जो चैनल ने सब्सक्राइब कर जो चलो फरी मड़ी शू एक नवी रेसीपी साथे